Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Polity का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। हर वीडियो में बोल रहा हूं कि अगर आपको यूपीएसआई के जीके वाले पोर्शन में पास होना है, क्योंकि जीके वाले पोर्शन में बहुत सारे टॉपिक हैं, आप मान करके चलो कम से कम 22 से 25 टॉपिक है। अगर हर टॉपिक को कंप्लीट करोगे तो जीके में 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हम स्मार्टली वे से तरी, स्मार्टली तरीके से पढ़े ना कि हम छोटा टॉपिक पढ़ लें और ज्यादा मार्क्स गेन कर लें, तो वो यही टॉपिक है Polity. यही आपको 15 से 20 क्वेश्चन, सपोज करो 18 क्वेश्चंस भी आ गए और 18 दूनी 36 और आधा और ले लो 9, यानी कि 45, 100 में से 45 नंबर की Polity आ रही, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, संविधान सभा द्वारा स्थापित मौलिक अधिकारों को मौलिक अधिकारों को और अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका सरदार पटेल, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अच्छा, कल की वीडियो में मैंने बोल दिया था कि जो संविधान की जो पहली बैठक हुई थी उसमें जो अध्यक्ष हुए थे वो वी एन राव, जबकि वो सलाहकार थे, है ना। सलाहकार मेरे मुंह से एक दो बार निकल गया था, तो इसी फ्लो में वो मेरे से वी एन राव निकल गया। एक्चुअल में जब 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी तो वहां पर जो वरिष्ठ नेता थे, जो कि थे सच्चिदानंद सिन्हा, उन्हीं को ही अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया था। जैसे ही दूसरी बैठक होती है 11 दिसंबर 1946 को, राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है। तो सारी चीजें मुझे बहुत अच्छे से पता है बेसिकली, तो वो फ्लो फ्लो में निकल गया था, तो मेरे को माफ कीजिएगा और वहां पर उस चीज को सही कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? संघात्मक व्यवस्था तो ये कनाडा से ली गई है, पहला ऑप्शन करेक्ट। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। मैं बोल रहा हूं कि सारे क्वेश्चंस यूपीएसआई लेवल के ही होंगे। नए राज्यों का गठन, अगर आपको नए राज्यों का गठन करना है तो आपको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 3 में तब्दीली करनी होगी। नागरिकता, नागरिकता देखो, नागरिकता जो है वो भाग 2 में दिया हुआ है, ठीक है। मौलिक अधिकार आप सभी लोग जानते हैं, मौलिक अधिकार भाग 3 में दिए हैं और प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना अनुच्छेद 323 ए में दी गई है। तो यहाँ पर 2 1 4 3 कौन से ऑप्शंस में दिया सर? पहले ही ऑप्शंस में दिया, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस, भारतीय संविधान के विषय में निम्नलिखित में से किसका ये कथन जो है वो किसका है? भारतीय संविधान अधिक कठोर और अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, ये कथन किस ये कथन किसका है? तो सही आंसर हो जाएगा केसी व्हीलर का, चौथा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों मैं डेली बेसिस पे आपको अनअकैडमी पर बेसिकली तीन स्पेशल क्लास लेता हूं, तीनों के लिंक आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर पढ़ना चाहते हैं वहां पर तो बहुत सारे फायदे हैं। कैसे? UPSI, UP Lekhpal, UP triple S C, PET, UP PCS, RO, ARO, Uttar Pradesh के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम है सभी से संबंधित ऑनलाइन कोर्स या जो कोर्स जो है वो चलाए जा रहे हैं। अच्छा तो सर इतने सारे कोर्स मैं क्यों परचेज करूं, मुझे तो किसी एक एग्जाम की तैयारी करना है या दो ज़्यादा से ज़्यादा। अरे सर अनअकैडमी की खासियत ही यही है कि आपको हर कोर्स के लिए अलग से पैसे नहीं देने, आपको किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर सब्सक्रिप्शन परचेज करना है। जैसे यूपीपीएससी कैटेगरी और यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी के अंदर सारे उत्तर प्रदेश के आगामी एग्जाम के संबंधित कोर्स चलाए जा रहे होंगे, तो उसी कैटेगरी के अंदर अगर आपने सब्सक्रिप्शन परचेज कर लिया तो आप उस कैटेगरी में जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे सभी को एक्सेस कर पाएंगे, सभी को देख पाएंगे। जो आपके लिए यूजफुल हो आराम से देखो, और जब फ्री टाइम हो तो सारे कोर्स में एनरोल कर लो, नॉलेज तो लेना ही है ना। टॉपिक लगभग सभी एग्जाम के वही होते हैं, बस लेवल बढ़ जाता है। ग्रुप डी में थोड़ा कम लेवल होता है, कांस्टेबल में, यूपीएसआई में थोड़ा लेवल बढ़ जाता है, बस यही है। तो अगर आप परचेस करने के इच्छुक हो तो परचेस कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर आप दिए गए लिंक से परचेस करो तो मैं आपसे बोलूँगा कि Refrral Code की जगह INDIANSTUDY चैनल का नाम अप्लाई कीजिएगा तो आपको इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शिक्षण संस्थानों में जिसमें गैर सरकारी व गैर अनुदान प्राप्त भी सम्मिलित है, अन्य पिछड़े पिछड़ों अन्य पिछड़ों अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण की सुविधा प्रदान की गई है? तो ये की गई है अनुच्छेद पंद्रह के पांचवें पार्ट में, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर देख लीजिए, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। उपाधियों का निषेध या उपाधियों का अंत कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल नंबर एटीन, यानी कि पहला तीसरे से मिलेगा। देखो कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, पहला तीसरे से, दो ऑप्शन में मिल रहा है, बाकी दो तो हट गए, बाकी और देख लो। धार्मिक मामलों के प्रबंध की स्वतंत्रता किस आर्टिकल में है ये जल्दी बताओ। धार्मिक मामलों के प्रबंध की स्वतंत्रता किस आर्टिकल में है? तो ये आपकी अनुच्छेद छब्बीस में, यानी कि दूसरा चौथे से मिलेगा। अल्पसंख्यकों की भाषा एवं संरक्षण अनुच्छेद उनतीस में है और शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद इकतीस का में है। तो तीन चार एक दो कौन से ऑप्शंस में दिया? चौथे ऑप्शंस में दिया तीन चार एक दो। संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभिव्यक्तों को दोहरे दंड व स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है? अनुच्छेद ट्वेंटी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो अप्रत्यक्ष मतदान से होता है, क्योंकि हम लोग भाग नहीं देते हैं, ठीक है। हमारे द्वारा जो प्रतिनिधित्व होते हैं विधानसभा के, लोकसभा के, राज्यसभा के, वो निर्वाचित सदस्य जो है वो भाग लेते हैं। भारत का कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन है? तो भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है आपका राष्ट्रपति, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंधित रहे?
तो वो थे आपके बीबी गिरी, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है किसके? देखो सामूहिक रूप से अगर हम बात करें तो लोकसभा के प्रति बिल्कुल ठीक है। उसके बाद एक संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत होता है, बिल्कुल होता है। अनुच्छेद तीन सौ पचहत्तर तीन के अनुसार बिल्कुल ठीक है। और अनुच्छेद चौहत्तर तीन के अनुसार, चौहत्तर तीन के अनुसार कैसे हो जाएगा जब तीन के अनुसार है? तो यहाँ पर आपका दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा, केवल एक, दो और तीन ऑप्शन जो है वो सही हैं। निम्नलिखित में से किसका सुमेल जो है वो सही नहीं है? जे एल नेहरू, इनकी जो समाधि स्थल का नाम है, जवाहरलाल नेहरू का शांति वन ठीक है। एल वी शास्त्री का विजय घाट ठीक है। इंदिरा गांधी का शक्ति स्थल ठीक है। राजीव गांधी का कर्मभूमि यही गलत है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। अच्छा, राजीव गांधी का समाधि स्थल का नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैंने बीच में ही आज क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठक में उपस्थित रहता है? तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा समिति, महालेखा परीक्षक, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। वर्तमान में लोकसभा में निर्वाचित क्षेत्र के लिए चुनाव व्यय की अधिकतम सीमा कितनी है? सही आंसर होगा सत्तर लाख। निम्नलिखित कथनों में से कौन एक भारत के संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? इसमें राज्यसभा के स्थानों का आवंटन है या राज्यसभा की सीटों का आवंटन है अनु, अनुसूची चौथे में, ठीक है। ध्यान ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान ने निम्नलिखित में से किसके क्षेत्र को सीमित किया? तो स्थगन प्रस्ताव, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है सर, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उच्चतम न्यायालय से कानूनी मामलों पर किसको परामर्श लेने का अधिकार है? राष्ट्रपति को, अनुच्छेद 143 के तहत। लेकिन राष्ट्रपति इस बात के लिए बात नहीं होगा कि जो भी परामर्श सुप्रीम कोर्ट दे रहा वो माने या नहीं माने, ये राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है, मानने के लिए बात नहीं होगा। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है कौन? तो राज्यों की विधायिका में कौन कौन सम्मिलित है? देखो राज्यपाल और विधानसभा हर कहीं है, ये तो है ही, लेकिन विधान परिषद जहां वो अस्तित्व में है, तो चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। तो केवल चौथा ही सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस न्यायमूर्ति के खिलाफ 2011 में राज्यसभा ने महाभियोग का प्रस्ताव पास किया, किंतु अपने बचाव के लिए उसने लोकसभा द्वारा उसी प्रस्ताव के पास होने के पूर्व त्यागपत्र दिया? तो सही आंसर हो जाएगा न्यायमूर्ति सौमित्र सेन, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकारों के कार्यान्वयन को स्थगित कर सकते हैं? मतलब कौन से मूल अधिकारों पर रोक लगा सकते हैं, किस आर्टिकल के तहत, जबकि अनुच्छेद 20 और 30 पर रोक नहीं लगा सकते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद तीन सौ उनसठ, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन सर आपके सामने देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 22 है। सामान्य रूप से भारत में प्रति पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है।
केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए, चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये 1993 में लागू हुआ, चौथा ऑप्शन करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन कि भारत के मुख्य मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है? तो सही आंसर हो जाएगा सर राष्ट्रपति, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। और जो आज का जो क्वेश्चन है मैंने पूछ लिया है कि राजीव गांधी की समाधि स्थल का नाम क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 25 जीके के इंपॉर्टेंट, सॉरी Polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।